नमस्कार दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि महान उपदेशक जॉन वेस्ली, जो इंग्लैंड में जागृति के जनक माने जाते हैं, उन्होंने एक बार इस प्रकार कहा था, मैं एक बात जानना चाहता हूं, वह है स्वर्ग का मार्ग। उस अनंत आनंद के छोर पर हम कैसे सुरक्षित पहुंच सकते हैं। परमेश्वर ने स्वयं उस मार्ग को सिखाने की कृपा की है और इस उद्देश्य से वह स्वर्ग से आया था। उसने इस पुस्तक में लिखा है। तब आगे वह कहता है, ओह, मुझे वह पुस्तक दे दो, किसी भी कीमत पर मुझे परमेश्वर की वह पुस्तक दे दो। वह मनुष्य इस पुस्तक के लिए अधीर हो जाता है जिसके द्वारा से उस स्वर्ग के किनारे तक हम पहुंच सकते हैं। प्रियो, आप Satya Vachan कार्यक्रम देख रहे हैं और हम इस कार्यक्रम में इसी पुस्तक का अध्ययन कर रहे हैं जिसकी चर्चा जॉन वेस्ली कर रहे हैं। जिनके पास ये पुस्तक है वे इसे संजो कर सुरक्षित ना रखें, परंतु इसे परिवार समेत मिलकर अध्ययन करें। और जिनके पास नहीं है उनसे मेरी सलाह है कि अपने लिए एक ले लें, और यदि आपके पास नहीं है तो आप हमसे संपर्क करें, हम आपको ये पुस्तक अर्थात परमेश्वर का वचन भेजने में आनंदित होंगे। यदि मैं आपसे कहूं कि आप दो में से क्या चुनेंगे, स्वर्ग या नरक, तो हम में से एक मूर्ख ही होगा जो स्वर्ग को नहीं चुनेगा। पवित्र शास्त्र बाइबल स्वर्ग के मार्ग के बारे में चर्चा करती है। उसे प्राप्त करने के लिए परमेश्वर एक योग्य जीवन की आशा करता है। परमेश्वर के स्तर का जीवन जीने की शिक्षा बाइबल में हमें मिलती है। इसलिए हम इस कार्यक्रम में बाइबल के स्तर के जीवन को प्रणालीबद्ध अध्ययन के द्वारा अध्ययन कर रहे हैं। मेरा विश्वास है दोस्तों कि इस अध्ययन के द्वारा आप स्वर्ग के मार्ग को पा लेंगे। तो चलिए बाइबल से दूसरे शमूएल की पुस्तक के आज के अध्ययन को हम आरंभ करते हैं।
प्रिय मित्रों, हम दूसरे शमूएल की पुस्तक 19 अध्याय उसके 23 पद को पढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा है, फिर राजा ने शिमी से कहा, तुझे प्राण दंड न मिलेगा, और राजा ने उससे शपथ भी खाई। ध्यान दीजिए, शिमी के लिए दाऊद का अंतिम निर्णय था कि वह उसे दंड देना नहीं चाहता है। सच तो यह है कि दाऊद उससे किसी भी प्रकार का व्यवहार नहीं करना चाहता था। दूसरा शमूएल 19 अध्याय के 24 पद में आगे पढ़ते हैं, तब शाऊल का पोता मपीबोशेत राजा से भेंट करने को आया। उसने राजा के चले जाने के दिन से उसके कुशल क्षेम से फिर आने के दिन तक न तो अपने पांव के नाखून काटे और न अपनी दाढ़ी बनवाई और न अपने कपड़े धुलवाए थे।
मपीबोशेत दाऊद के आभार में विद्रोहियों के साथ नहीं हुआ था। वह दाऊद का निष्ठावान रहकर उसके लिए इस पूरे समय उपवास रखकर प्रार्थना करता रहा। ऐसे मित्र होना सौभाग्य ही की बात है, नहीं क्या? दूसरा शमूएल उन्नीस अध्याय उसके 25 से 28 पद में लिखा है, जब यरूशलेमी राजा से मिलने को गए तब राजा ने उससे पूछा, हे मपीबोशेत, तू मेरे संग क्यों नहीं गया था? उसने कहा, हे मेरे प्रभु, हे राजा, मेरे कर्मचारियों ने मुझे धोखा दिया था। तेरा दास जो पंगु है, इसलिए तेरे दास ने सोचा मैं गधे पर काठी कसवा कर उस पर चढ़ राजा के साथ चला जाऊंगा, और मेरे कर्मचारी ने मेरे प्रभु राजा के सामने मेरी चुगली खाई है। परंतु मेरा प्रभु राजा परमेश्वर के दूत के समान है, और जो कुछ तुझे भाए वही कर। मेरे पिता का समस्त घराना तेरी ओर से प्राणदंड के योग्य था, परंतु तूने अपने दास को अपने मेज पर खाने वालों में गिना है। मुझे क्या हक है कि मैं राजा की दुहाई दूं? मपीबोशेत ने दाऊद से कहा, यदि तू सोचता है कि यदि मैंने तेरे साथ विश्वासघात किया है तो जो उचित समझे मेरे साथ कर। मुझे अधिकार नहीं कि तुझसे और अनुग्रह की याचना करूं। दूसरा शमूएल उन्नीस अध्याय उसके उनतीस और तीस पद में लिखा हुआ है, राजा ने उससे कहा, तू अपनी बात की चर्चा क्यों करता रहता है? मेरी आज्ञा यह है कि उस भूमि को तुम और सीबा दोनों आपस में बांट लो। तब मपीबोशेत ने राजा से कहा, मेरा प्रभु राजा जो कुशल क्षेम से अपने घर आया है, इसलिए सीबा ही सब कुछ ले ले। मेरे विचार में इससे मपीबोशेत की निष्ठा प्रकट होती है। दूसरा शमूएल उन्नीस अध्याय उसके इकतीस और बत्तीस पद में हम पढ़ते हैं, तब गिलादी बर्जिल्लै रोगलिम से आया और राजा के साथ यरदन पार गया कि उसको यरदन के पार पहुंचाए। बर्जिल्लै तो वृद्ध पुरुष था, अर्थात अस्सी वर्ष की आयु का था। जब तक राजा महनैम में रहा तब तक वह उसका पालन पोषण करता रहा, क्योंकि वह बहुत धनी था। बर्जिल्लै गिलादी अन्य जाति पुरुष था, जिसने अबशालोम के विद्रोह के समय दाऊद को भोजन वस्तुएं दी थीं। दाऊद चाहता था कि वह उसके साथ यरूशलेम जाए, जिससे कि वह उसे प्रतिफल दे। दूसरा शमूएल उन्नीस अध्याय उसके तैंतीस और चौंतीस पद में आगे लिखा है, तब राजा ने बर्जिल्लै से कहा, मेरे संग पार चल और मैं तुझे यरूशलेम में अपने पास रखकर तेरा पालन पोषण करूंगा।
बर्जिल्लै ने राजा से कहा, मुझे कितने दिन जीवित रहना है कि मैं राजा के संग यरूशलेम को जाऊँ? बर्जिल्लै ने दाऊद से कहा, मुझे कितने दिन जीवित रहना है कि मैं राजा के संग यरूशलेम को जाऊँ? आज मैं अस्सी वर्ष का हूँ। अपने दास को लौटने दे कि मैं अपने ही नगर में अपने माता पिता के कब्रिस्तान में दफन होऊं। अब मेरे लिए तो संसार में आकर्षण रहा ही नहीं। तब हम देखते हैं दूसरा शमूएल उन्नीस अध्याय के छत्तीस पद में लिखा है, तेरा दास राजा के संग यरदन पार ही तक जाएगा, राजा इसका ऐसा बड़ा बदला मुझे क्यों दे। बर्जिल्लै ने दाऊद की सहायता की क्योंकि वह जानता था कि दाऊद परमेश्वर का जन है, उसे राजा पर पूरा भरोसा था। दाऊद की सहायता करने में यही उसकी प्रेरणा का आधार था। मित्रों, यह बड़ी बात थी कि दाऊद अपने ही पुत्र के साथ अधिक क्षमाशील नहीं था। यदि वह अबशालोम को उसी समय पूरा क्षमा कर देता जब पाप करने के बाद लौटकर उसके पास आया था, तो परिस्थिति कुछ और होती। यदि वह उड़ाव पुत्र के पिता की नाई उसके गले में बाहें डालकर उसका स्वागत करता और उसे नए वस्त्र पहनाकर बछड़ा कटवाता कि उत्सव मनाए, तो मेरे विचार में दाऊद इस भयंकर विद्रोह से बच जाता। मित्रों, इसी के साथ अध्याय 19 समाप्त होता है और अब हम अपने अध्ययन को अध्याय 20 से जारी रखेंगे। हम देखेंगे विद्रोह और बदले की आग। अध्याय 20 में दाऊद से विद्रोह का एक और वृतांत है। आप सोच रहे होंगे कि परमेश्वर दाऊद पर अब तो दया करे और उसे छोड़ दे, परंतु परमेश्वर तो उससे पहले ही कह चुका था कि तलवार उसके घर से कभी दूर न होगी। इन सब परिस्थितियों में हम दाऊद का सिसकना नहीं सुनते हैं। वह उसे अपने पाप का उचित दंड मानता है। इसराइलियों की ईर्ष्या के परिणाम स्वरूप एक और विद्रोह आरंभ होता है, क्योंकि दाऊद को सिंहासन पर पुनः आसीन करने में उसकी सहमति नहीं ली गई थी। बिन्यामीनी शेबा उनका अगुआ था। आइए देखें शेबा का विद्रोह। दूसरा शमूएल बीस अध्याय उसके एक पद में लिखा है, वहां संयोग से शेबा नामक एक बिन्यामीनी था। वह ओछा पुरुष बिक्री का पुत्र था। वह नरसिंगा फूंक कर कहने लगा, दाऊद में हमारा कुछ अंश नहीं और न यिशै के पुत्र में हमारा कोई भाग है। हे इस्राएलियों, अपने अपने डेरे को चले जाओ। तब आगे लिखा है दूसरा शमूएल बीस उसके दो पद में, इसलिए सब इस्राएली पुरुष दाऊद के पीछे चलना छोड़कर बिक्री के पुत्र शेबा के पीछे हो लिए, परंतु सब यहूदी पुरुष यरदन से यरूशलेम तक अपने राजा के संग लगे रहे।
यह बड़े आश्चर्य की बात है कि इस्राएली कैसे अनिष्ट थे और विश्वास के योग्य नहीं थे। कोई कहेगा, यह तो मानव विकास और सभ्यता से पूर्व का समय था। मैं उससे यह पूछना चाहता हूँ कि क्या आज अधिक अच्छे लोग हैं? यह बड़ी रोचक बात है कि गणमान्य व्यक्ति यदि कोई ऐसी बात कह दे जो कहना आवश्यक नहीं, तो चुनाव में वह हार जाएगा। इसी से प्रतीत होता है कि जनता कैसी दुचित्ते स्वभाव की है। परमेश्वर हमारे मन को जानता है। यिर्मयाह की पुस्तक सत्रह अध्याय के नौ पद में लिखा है, मन तो सब वस्तुओं से अधिक धोखा देने वाला होता है, उसमें असाध्य रोग लगा है, उसका भेद कौन समझ सकता है। यह पद किसके मन की चर्चा कर रहा है? एक निर्दयी तानाशाह की नहीं, यह आपके और मेरे मन की चर्चा कर रहा है। मनुष्य का मन दुष्टता से भरा होता है। रोमियो के पत्र सात अध्याय उसके अठारह पद में पौलुस कहता है, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मुझमें अर्थात मेरे शरीर में कोई अच्छी वस्तु वास नहीं करती। इच्छा तो मुझमें है, परंतु भले काम मुझसे बन नहीं पड़ते। इसराइल के दस गोत्र शेबा के साथ विद्रोह में सहभागी हुए हैं। दूसरा शमूएल बीस अध्याय के तीन पद में लिखा है, तब दाऊद यरूशलेम को अपने भवन में आया और राजा ने उन दस रखेलियों को जिन्हें वह भवन की चौकसी करने को छोड़ गया था अलग एक घर में रखा और उनका पालन पोषण करता रहा, परंतु उनसे सहवास न किया। इसलिए वे अपनी अपनी मृत्यु के दिन तक विधवापन की सी दशा में जीवित ही बंद रहीं। ये वे स्त्रियाँ हैं जिन्हें अबशालोम ने अपनी बनाया था। दूसरा शमूएल बीस अध्याय के चार पद में लिखा है, तब राजा ने अमासा से कहा, यहूदी पुरुषों को तीन दिन के भीतर मेरे पास बुला ला और तू भी यहाँ उपस्थित रहना। आपको स्मरण होगा कि अमासा अबशालोम का सेनापति था। दूसरा शमूएल सत्रह अध्याय के पच्चीस पद और पहला इतिहास दो अध्याय के सत्रह पद के अनुसार अमासा दाऊद की बहन अबीगेल का पुत्र था, अतः वह अबशालोम का फुफेरा भाई था। अबशालोम की मृत्यु और अमासा के अधीन विद्रोही सेना की पराजय के बाद दाऊद ने अमासा को योआब के स्थान पर अपना सेनापति बना दिया था। दूसरा शमूएल बीस अध्याय उसके पाँच से सात पद में इस प्रकार से लिखा हुआ है, तब अमासा यहूदियों को बुलाने गया, परंतु उसके ठहराए हुए समय से अधिक रह गया। तब दाऊद ने अबीशै से कहा, अब बिक्री का पुत्र शेबा अबशालोम से भी अधिक हमारी हानि करेगा, इसलिए तू अपने प्रभु के लोगों को लेकर उसका पीछा कर, ऐसा न हो कि वह गढ़ वाले नगर पाकर हमारी दृष्टि से छिप जाए।
तब योआब के जन और करेती और पलेती लोग और सब शूरवीर उसके पीछे हो लिए और बिक्री के पुत्र शेबा का पीछा करने को यरूशलेम से निकले। दूसरे शब्दों में अमासा शेबा का पीछा करने नहीं गया। अतः योआब ने अमासा को बड़ी निर्दयता से मार डाला, क्योंकि उसे संदेह हो गया था कि वह दाऊद का विश्वासघाती है। मेरे मित्रों, अध्याय के अंत में योआब शेबा का पीछा कर रहा है। शेबा ने आबेल नगर में शरण ली और सेना उस नगर पर आक्रमण करने ही वाली थी कि एक बुद्धिमान स्त्री ने हस्तक्षेप किया। आबेल के नगरवासी ही शेबा की हत्या कर देते हैं और विद्रोह का दमन होता है, परंतु दाऊद के क्लेशों का अंत हुआ, जैसा हम देखेंगे। इन सब कष्टों के मध्य भी दाऊद की चित्कार सुनाई नहीं देती है, न ही वह सिसकता है। वह जानता है कि यह परमेश्वर की ताड़ना है। मेरे मित्रों, यह कभी न सोचें कि दाऊद पाप करके बच गया था। उसे बड़ा दंड दिया गया था, परंतु दाऊद परमेश्वर से प्रेम करता रहा। उसके चूकने वाले विश्वास के नीचे अचूक विश्वास था। यह दाऊद है परमेश्वर का जन, परमेश्वर के मन का मनुष्य। विद्रोह का दमन हो जाने के बाद जनता दाऊद को पुनः सिंहासन पर बैठाती है। शेबा एक ओछा पुरुष था। उसे बुरा लगा कि दाऊद को सिंहासन पर पुनः बैठाने में उसकी सहमति क्यों नहीं ली गई। अब उसने विद्रोह कर दिया। वह आबेल नगर में आबेल वासियों द्वारा मारा गया। अबशालोम का सेनापति दाऊद का भांजा अमासा, जिसे विद्रोह दमन के पश्चात दाऊद ने अपना सेनापति बना लिया था, शक के दायरे में योआब द्वारा मार डाला गया। मित्रों, इसे दाऊद की समस्याओं का अंत आप न माने। अध्याय 21 में वहां अकाल और पलिश्तियों से युद्ध का उल्लेख है। यहाँ पर अध्याय 20 समाप्त होता है और अब हम अपने अध्ययन को अध्याय 21 से जारी रखेंगे। इसमें हम देखेंगे तीन वर्ष तक अकाल। अध्याय 21 अकाल के वर्णन से आरंभ होता है। दूसरा शमूएल 21 अध्याय उसके एक पद में इस प्रकार से लिखा हुआ है, दाऊद के दिनों में लगातार तीन वर्ष तक अकाल पड़ा, तो दाऊद ने यहोवा से प्रार्थना की।
यहोवा ने कहा, यह शाऊल और उसके खूनी घराने के कारण हुआ, क्योंकि उसने गिबोनियों को मरवा डाला था। परमेश्वर ने अकाल का कारण दिया। वह बड़ा विचित्र है, परंतु हमारे लिए शिक्षा है। हम देखते हैं शाऊल के परिवार से गिबोनियों का बदला लिया जाना। दूसरा शमूएल 21 अध्याय उसके दो पद से सात पद में इस प्रकार से लिखा हुआ है। तब राजा ने गिबोनियों को बुलाकर उनसे बातें की। गिबोनी लोग इस्राएलियों में से नहीं थे, वे बचे हुए एमोरियों में से थे और इस्राएलियों ने उनके साथ शपथ खाई थी। परंतु शाऊल को जो इस्राएलियों और यहूदियों के लिए जलन हुई थी, इससे उसने उन्हें मार डालने का यत्न किया था। तब दाऊद ने गिबोनियों से पूछा, मैं तुम्हारे लिए क्या करूँ और क्या करके ऐसा प्रायश्चित करूँ कि तुम यहोवा के निज भाग को आशीर्वाद दे सको? गिबोनियों ने उससे कहा, हमारे और शाऊल या उसके घराने के मध्य रुपए पैसे का कोई झगड़ा नहीं और न हमारा काम है कि किसी इस्राएली को मार डालें। उसने कहा, जो कुछ तुम कहो वही मैं तुम्हारे लिए करूँगा। उन्होंने राजा से कहा, जिस पुरुष ने हमको नष्ट कर दिया और हमारे विरुद्ध ऐसी युक्ति की कि हमारा ऐसा सत्यानाश हो जाए कि इस्राएल के देश में आगे को न रह सकें, उसके वंश के सात जन हमें सौंप दिए जाएँ और हम उन्हें यहोवा के लिए यहोवा के चुने हुए शाऊल की गीबा नामक बस्ती में फांसी देंगे। राजा ने कहा, मैं उनको सौंप दूँगा। परंतु दाऊद ने और शाऊल के पुत्र योनातान ने आपस में यहोवा की शपथ खाई थी। इस कारण राजा ने योनातान के पुत्र मपीबोशेत को, जो शाऊल का पोता था, बचा रखा। यह धर्मशास्त्र का एक असाधारण अध्याय है। इसे समझने के लिए हमें यहोशू की पुस्तक अध्याय नौ देखना होगा। गिबोनियों ने यहोशू को धोखा देकर संधि कर ली थी, जबकि परमेश्वर ने इस्राएल को आज्ञा दी थी कि वह किसी से संधि न करे। मेरे मित्रों, उस युग में संधि करना वाचा बांधनी होती थी, जिसे कुछ लोग असभ्य आचार कहते हैं। वाचा तोड़ी नहीं जा सकती थी। वाचा बांधने के पश्चात उसकी शर्तों का पालन किया जाता था। ये वाचाएँ कागजी कार्रवाई नहीं होती थीं कि उन्हें बदला जा सके। आज राष्ट्र में संधि करते हैं, वह उपहासजनक है, क्योंकि उन्हें कोई नहीं मानता है। आज राष्ट्रों का परस्पर व्यवहार एक सामान्य मनुष्य के लिए व्यंग का कारण है, परंतु परमेश्वर को मानने वाले राष्ट्र का वचन ही एक बंधन होता है।
यहोशू ने गिबोनियों के साथ वाचा बांधी थी, परंतु शाऊल ने राजा बनने पर वह वाचा तोड़ दी। दाऊद ने शाऊल के इस अनाचार की क्षतिपूर्ति की और सफल हुआ। अब सिक्के का दूसरा पक्ष रोचक है। परमेश्वर नहीं भूला कि शाऊल इसराइल के प्रतिनिधि ने गिबोनियों के साथ बंधी वाचा तोड़ी थी। अब क्योंकि इसराइल परमेश्वर की प्रजा थी, इसलिए इसका अर्थ यह नहीं हुआ कि वह अपराध करके बचेगा। उन्हें दंड मिला और तीन वर्ष अकाल पड़ा। मुझे इसे आज के परिप्रेक्ष्य में प्रासंगिक बनाने दें। परमेश्वर सब जातियों का न्याय करता है। जी हाँ, वह यह नहीं देखता कि कौन सा राष्ट्र क्या है। परमेश्वर ने मिस्र को, बेबीलोन को, अश्शूर राष्ट्र को, यूनान को और रोम को भी दंड दिया था और वह आज भी राष्ट्रों को दंड देगा। परमेश्वर के दंड के अनेक प्रमाण हैं। मैं कुछ का उल्लेख करना चाहता हूँ। पाप का जीवन, युद्ध आदि, शांति कहाँ है? यशायाह की पुस्तक संतावन अध्याय उसके 21 पद में लिखा है, दुष्टों के लिए शांति नहीं है, मेरे परमेश्वर का यही वचन है। किसी राष्ट्र के विघटन का एक संकेत यह भी है कि उसमें कोई अच्छा राजनेता ना हो। आपको स्मरण है कि परमेश्वर ने यशायाह नबी की पुस्तक तीन अध्याय उसके बारह पद में क्या कहा है? मेरी प्रजा पर बच्चे अंधेर करते और स्त्रियाँ उन पर प्रभुता करती हैं। हे मेरी प्रजा, तेरे अगुवे तुझे भटकाते हैं और तेरे चलने का मार्ग भुला देते हैं। भूकंप भी परमेश्वर के दंड का साधन है। अव्यवस्था और घोर अनैतिकता के लिए परमेश्वर राष्ट्रों को दंड देता है। यदि दूसरा शमूएल अध्याय 21 किसी तथ्य को प्रकट करता है तो वह यही है कि परमेश्वर राष्ट्रों को दंड देता है। मित्रों, यहाँ पर हमारे अध्ययन का समय समाप्त होता है और अगले अध्ययन में हम इसके आगे के विषय को देखेंगे।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।
दोस्तों, आपने देखा कि इन सब विपत्तियों के बाद जो दाऊद पर आई है, आप समझेंगे कि यहोवा परमेश्वर ने उसे छोड़ दिया या छोड़ देगा, परंतु उसके वचन के अनुसार भी दाऊद के घराने पर से तलवार कभी ना हटेगी। इन सब बातों के लिए हम दाऊद की ओर से कुड़कुड़ाना नहीं सुनते हैं। वह इसे अपने पाप के न्याय संगत सजा के रूप में पहचानता और ग्रहण करता है। इन सब परीक्षाओं में दाऊद ना तो जोर से रोता है और ना ही बिलख बिलख कर रोता है। वह जानता है कि यहोवा उसके साथ जंगल में, उस वीराने में बर्ताव कर रहा था, उससे डील कर रहा था। दोस्तों, यह ना सोचें कि दाऊद अपने पाप के दंड से बच गया, उसे कड़ी से कड़ी सजा मिली। हालांकि दाऊद परमेश्वर से प्रेम करता था। उस असफल विश्वास के नीचे एक ऐसा विश्वास था जो कभी असफल नहीं हुआ। यही दाऊद है दोस्तों, परमेश्वर का जन, परमेश्वर के अपने मन का एक व्यक्ति। वह अनंत दंड से बचाया गया और वह भी उन लोगों के ऊपर दया करता है जो उसकी दया के पात्र हैं। मित्रों, परमेश्वर चाहता है कि इन पापों से हम बचे रहें, आप बचे रहें। यदि आपने जीवन में कोई गलती किया हो तो परमेश्वर हमारे जीवन में भी यही देखना चाहता है कि दाऊद के समान हम पश्चातापी बने और परिणामों को स्वीकार करें। आइए हम प्रार्थना करें। हमारे जीवित सामर्थ्य दयालु पिता परमेश्वर, आपको धन्यवाद देते हैं इन सुंदर वचनों के लिए, जिसके द्वारा से हम इस बात को सीखते हैं कि हमारे जीवन में पिता हमें सब समय आपके सन्मुख समर्पित जीवन जीना है। अद्भुत रीति से प्रभु दाऊद ने अपना जीवन आपके प्रति समर्पित किया। हमारे दर्शकों के लिए प्रार्थना करते प्रभु कि वे पिता आपके अनुग्रह में बढ़ते चले जाएं और प्रभु यदि उन्होंने आज ये निर्णय लिया है तो आप उनके निर्णयों का स्वागत करें। प्रभु हमारी विनती है पिता परमेश्वर, हमारे जवान बच्चों के लिए और हमारे उन छोटे बच्चों के लिए प्रभु जो अपनी पढ़ाई लिखाई में इस समय संघर्ष कर रहे हैं, जो अपने भविष्य को लेकर चिंतित हैं पिता, हमारी प्रार्थना है प्रभु कि हमारे इन जवान बच्चों के लिए आप मार्ग खोलें कि ये उचित शिक्षा प्राप्त करें, साथ ही साथ ये आपके वचन की शिक्षा प्राप्त करें। कलीसियाई जीवन में प्रभु अपने आपके वचन को प्रभु गहराई से समझें, ताकि ये बच्चे आपके वचन में बढ़ते चले जाएं। उनके लिए प्रभु जो आपने भविष्य की योजना बनाई है, उस योजना को पूरी करने में प्रभु आप सहायता करें कि कोई भी बच्चा हमारे इस परिवार का, हमारे विश्वासी परिवार का प्रभु भटके नहीं, परंतु आपके द्वारा निर्धारित लक्ष्य को प्राप्त करे और उससे आपकी महिमा प्रकट हो। आदर के साथ इस विनती को प्रभु यीशु क्रिस्ट के नाम से मांगते हैं, आमीन।
प्रिय दोस्तों, यदि आपके पास कोई प्रार्थना निवेदन है तो कृपया हमें लिख भेजें। अगले प्रसारण में आपसे फिर मुलाकात होगी इस अध्ययन को आगे बढ़ाते हुए। तब तक परमेश्वर की आशीषों में बने रहें और अपने बच्चों का ख्याल रखें और उन्हें वचन की शिक्षा में बढ़ाएं। प्रभु आप सबों को आशीष दे। नमस्कार।